राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यूज़फुल वीडियोस के लिए आप हमारे इस चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा। दोस्तों, औरतों के ऐसे ढंग रातों रात पति को करोड़पति से रोड़पति बना देते हैं। साथ ही साथ अगर घर में होने लगी ऐसी गलतियां तो आपको गरीब होने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकती। हर व्यक्ति की सुख समृद्धि ऐसी औरत पर निर्भर करती है जो घर का काम करे और सभी का ख्याल रखे। लेकिन कुछ ऐसे काम हैं जिन्हें महिलाओं को नहीं करना चाहिए। ऐसे कार्य करने से माँ लक्ष्मी घर में नहीं आती। प्राचीन काल से ही घर की बहू बेटियों को लक्ष्मी का रूप माना गया है। ऐसी मान्यता है कि एक स्त्री ही घर को स्वर्ग या नर्क बना सकती है। हमारे शास्त्रों में बहू बेटियों की कुछ ऐसी आदतों के बारे में बताया गया है जिनकी वजह से खुशहाल परिवार भी नर्क के समान हो जाता है। घर में दरिद्रता और कंगाली आ जाती है। तो आइए जानते हैं औरतों की किन गलतियों के कारण खुशहाल करोड़पति परिवार भी कंगाल बन जाता है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि इस वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से Subscribe कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। नंबर एक, जिस घर की महिला झाड़ू को पैर से लगाती है या झाड़ू में ठोकर मारती है या झाड़ू से किसी जानवर को मारती है तो उस घर में माँ लक्ष्मी का कभी वास नहीं होता। ऐसे घर में हर वक्त बीमारी और परेशानी छा जाती है। माना जाता है झाड़ू में माँ लक्ष्मी का वास होता है। नंबर दो, पाँव हिलाना। जिस घर की औरतें खाते समय पाँव हिलाती हैं वह घर कभी भी बर्बाद हो सकता है। माँ लक्ष्मी रुष्ट हो सकती हैं, परिवार में तनाव आदि और घर के किसी बड़े मुखिया की नौकरी भी छूट सकती है। नंबर तीन, चूल्हे पर झूठे बर्तन, कढ़ाई तवे को अगर महिला गैस पर छोड़कर सो जाती है तो ऐसे घर में माँ लक्ष्मी कभी नहीं आती। ये गरीबी और दुखों का बहुत बड़ा कारण है। इसीलिए रात को कभी भी चूल्हे पर झूठे बर्तन ना छोड़ें, बर्तन को तुरंत धो डालें क्योंकि बर्तन भी श्राप देते हैं। नंबर चार, जिस घर की महिला ठोकर से दरवाजा खोलती या बंद करती है उस घर से भी माँ लक्ष्मी नाराज होकर चली जाती हैं। इसीलिए अगर आपके घर में ऐसा होता है तो तुरंत उसे रोक दें, ये विनाशकारी हो सकता है क्योंकि महालक्ष्मी का आगमन यहीं से होता है।
नंबर पाँच, अगर आपके घर की महिला घर की दहलीज पर बैठकर भोजन करती है तो इससे आपका घर बर्बादी की ओर बढ़ रहा है। हिंदू शास्त्रों में इसे बेहद ही अशुभ माना गया है। साथ ही घर की दहलीज या किसी भी घर कमरे की दहलीज पर महिला को लेटना या सोना भी नहीं चाहिए। नंबर छह, जिस घर की महिला रात या शाम के समय सूर्यास्त के बाद झाड़ू लगाती है, उस घर में दरिद्रता आती है। इसीलिए इस आदत को छोड़ दें और यह भी ध्यान रखें कि बृहस्पति बार को पोछा भी ना लगाएं। ऐसा करने से बृहस्पति कमजोर पड़ते हैं और घर में विनाशकारी गरीबी आती है। नंबर सात, अगर किसी घर की महिलाओं या औरत को देर तक सोने की आदत है तो यह घर परिवार के लिए नुकसानदायक हो सकता है। देर तक सोने वाली स्त्री अपने पति और ससुराल वालों के लिए असफलता का कारण बनती है। नंबर आठ, महिला का तेज आवाज में बोलना या गाली देना, ऐसा करने से परिवार को श्राप लगता है। ऐसी महिला जहां भी जाती है, माँ लक्ष्मी उससे कोसों दूर रहती है। नंबर नौ, जिस घर की महिला अपने घर के आंगन को सुबह उठकर साफ नहीं करती, वहां माँ लक्ष्मी नहीं आती। इसलिए महिलाओं को रोजाना सुबह उठकर अपने घर के आंगन को साफ करना चाहिए और पानी छिड़कना चाहिए और सुबह उठकर पूजा पाठ भी करना चाहिए। सही मायने में माँ लक्ष्मी ऐसे घर में ही वास करती हैं। नंबर दस, सुहागन महिलाओं को कभी भी अपने मंगलसूत्र, पायल, बिछुआ, कंगन और कुंडल उतार कर नहीं रखने चाहिए। ऐसा करने से घर में बर्बादी आती है। जिस घर में महिला की पायल झनकती है, जो सुहागन महिला गहने पहनकर श्रृंगार कर रहती हैं, उस घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है। माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को Subscribe कर बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारी और भी यूज़फुल वीडियोस आपको शुरू में सबसे पहले मिल पाए। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। जल्द ही मिलते हैं एक और नई यूजफुल वीडियो के साथ। Thanks for watching. Radhe Radhe.